हेलो फ्रेंड्स, Sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं कटहल की सब्ज़ी, वो भी कम तेल और कम मसाले में। हम कटहल को कैसे बनाएँ? पहले हम कटहल को काटेंगे। देखिए, इसे हम कैसे काटें, इसे काटना भी बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इसका जो दूध निकलता है वो हमें बहुत ही परेशान करता है। देखिए कितना सारा दूध है इसमें, इसलिए हम हाथों में पहले सरसों का तेल लगा लेंगे। कोई भी तेल लगा सकते हैं आप। हाथों में अच्छी तरह तेल लगा के ही इसे काटना शुरू करें और इसे काटते समय आप पेपर ले लें, एक्स्ट्रा पेपर ले लें, ताकि इसका दूध जो है हम हमेशा इसको अलग पेपर में पोंछते जाएं, नहीं तो ये हाथों में लग जाता है तो जल्दी साफ़ नहीं होता है। इसलिए हम इसे बहुत ही सावधानी से काटें ताकि इसका दूध जो है वो हमारे हाथों में लगे ना। फिर भी थोड़ा बहुत लग जाता है तो तेल हाथों में लगा रहता है ना, तो ईज़िली साफ़ हो जाता है। इसी तरह हम पहले पेपर से पोंछते हुए सब अलग रख देंगे दूध वाले हिस्से को, पेपर को। फिर से हम साफ़ पेपर बिछाएंगे और उस पर कट करेंगे इसके पीसेस को। देखिए, हमने पहले इसे सब्जी के लिए कट करेंगे और इसका हम अचार भी बनाना आपको बताऊंगी, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिले। देखिए, हम तेल लगाते हुए हाथों में इसके छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे। देखिए, हमें तो इसे काटना नहीं आता, फिर भी हम इसे पहले छोटा-छोटा टुकड़ा कर लिए हैं और हमें चाकू से ही काटना आसान पड़ता है। आपको जिस चीज़ से आसान हो उस चीज़ से आप इसे कट कर लें। देखिए, हम उसे कट करने के बाद फिर अब हम चाकू से ही काटेंगे। सभी को हमने काट लिया है। अब हमने लिया है एक कढ़ाई। देखिए, छोटे-छोटे पीसेज में हमने कट कर लिया है। कढ़ाई में हम डालेंगे तेल और जीरा पचफोरन और थोड़ा सा हमने डाला है गरम मसाला और हम डालेंगे दो कटी हुई प्याज मीडियम साइज और इसे भी ब्राउन होने तक हम भूनेंगे। हल्का सा ही इसे भून जाने के बाद फिर हम डालेंगे कटहल के पीसेज को, क्योंकि हमें कटहल को भी भूनने में बहुत समय लगता है। इसलिए प्याज जो है अगर ज़्यादा भून देंगे तो ये कटहल के साथ फिर जल जाएगी।
इसलिए हम प्याज को थोड़ा सा ही फ्राई करेंगे और कटहल के साथ फिर अच्छी तरह से भूनेंगे चलाते हुए। अब हम तैयारी करेंगे मसाले की। देखिए, जो हमने बहुत ही कम लिया है, ये हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट लिया है और उसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला। बस यही हमारा मसाला है और इस मसाले को हमने घर पर बनाया है। इसे भी आप देखना चाहें तो हमने इसकी शॉर्ट वीडियो अपलोड की है अपने चैनल पे, आप वहां से जाकर देख सकते हैं, या तो इस वीडियो के एंड स्क्रीन में वो लग जाएगी, आप उसे देख सकते हैं। इसे बनाना मसाले को भी बिल्कुल आसान है। और देखिए, थोड़ी देर तक हम पहले मसाले को पकाएंगे और हम मसाले को गर्म पानी ही डालकर पकाएंगे, ठंडा पानी हम इसमें नहीं डालेंगे, क्योंकि जब भी हम मसाले की सब्ज़ी बनाएं तो गर्म पानी का ही यूज करें। हमने एक कटा हुआ डाल दिया है टमाटर, आप चाहे तो टमाटर को स्किप कर सकते हैं। देखिए, थोड़ी देर बाद हमारा मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और गर्म पानी। इस बार भी हमने थोड़ा गर्म पानी ही यूज किया है, आप ठंडा भी डाल सकते हैं। ठंडा डालने के बाद कुछ ज़्यादा देर तक थोड़ी पकाना पड़ेगा। देखिए, हमारी सब्ज़ी जो है पक चुकी है। हमें दस मिनट लगा है पकाने में। अब इसे हम सर्व करने के लिए निकाल रहे हैं। सब्जी और चावल, कटहल की सब्जी इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर देखना। देखिए, देखने से ही बहुत टेस्टी लग रही है। कम मसाले और कम तेल में हमारी सब्जी बनके हो गई तैयार। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।